किसानों को लेकर दिए गए अभिनेत्री और भाजपा सांसद Kangana Ranaut के बयान पर सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने मंगलवार को निशाना साधा। उन्होंने Kangana Ranaut का नाम लिए बिना कहा कि भाजपा की स्क्रिप्ट को अभिनेत्री पढ़ रही है। एक्स पर सपा प्रमुख ने लिखा कि ये किसानों को लेकर बयान भाजपा की स्क्रिप्ट है, जिसे एक अभिनेत्री यानी कि Kangana Ranaut शीर्ष निर्देशक के कहने पर संवाद के रूप में पढ़ रही हैं। जब एक सामान्य राजनीतिज्ञ भी ये समझता है कि किसानों के प्रदेश में किसान आंदोलन के बारे में अपशब्द कहने से उनको हानि होगी, तो क्या भाजपाई चाणक्य ये नहीं समझते हैं? इस प्रकरण की असली सच्चाई ये है कि ऐसी बात जानबूझकर कहलाई गई है, जिससे हरियाणा में पहले से तय हो चुकी हार का कारण अभिनेत्री के बयान को बनाया जा सके और उस हार का दोषारोपण शीर्ष नेतृत्व पर ना हो। ये बयान नहीं किसी को बचाने के शब्द ढाल है। आपको बताते चले कि उत्तर रेलवे लखनऊ मंडल के आठ स्टेशन के नाम बदलने के रेलवे बोर्ड के आदेश पर सपा प्रमुख akhilesh yadav ने तंज भी कसा है। एक्स पर सपा प्रमुख ने लिखा कि भाजपा सरकार से आग्रह है कि रेलवे स्टेशनों के सिर्फ नाम नहीं, हालात भी बदलें और जब नाम बदलने से फुर्सत मिल जाए तो रिकॉर्ड कायम करते रेल एक्सीडेंट्स के हादसों के रोकथाम के लिए भी कुछ समय निकालकर विचार करें। आपको बताते चलें कि समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav ने किसानों के विरोध प्रदर्शन पर भाजपा सांसद Kangana Ranaut की टिप्पणी की अब आलोचना की है। उन्होंने कहा कि उनकी टिप्पणी जानबूझकर की गई थी, जिसका उद्देश्य आगामी हरियाणा विधानसभा चुनाव में भाजपा के शीर्ष नेतृत्व को दोष से बचाना था। यादव ने एक्स पर एक हिंदी पोस्ट में ये विचार व्यक्त किया है। गौर करने वाली बात यह है कि भाजपा सांसद Kangana Ranaut को किसान आंदोलन को लेकर बयान देना भारी पड़ गया। भाजपा ने भी कंगना के बयान से किनारा कर लिया है और इसके साथ ही Kangana Ranaut को सख्त निर्देश भी दिए गए हैं। भाजपा ने साफ शब्दों में कहा है कि Kangana Ranaut का किसान आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में दिया गया बयान पार्टी का मत नहीं है। भाजपा Kangana Ranaut के बयान से असहमति व्यक्त करती है। भारतीय जनता पार्टी ने जारी किए गए नोटिस में कहा है कि पार्टी की ओर से पार्टी के नीतिगत विषयों पर बोलने के लिए Kangana Ranaut को ना तो अनुमति है और ना ही वो बयान देने के लिए अधिकृत है। भाजपा की ओर से कंगना को निर्देशित किया गया है कि वो इस प्रकार के कोई बयान भविष्य में ना दें। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास तथा सामाजिक समरसता के सिद्धांतों पर चलने के लिए कृत संकल्पित है। Kangana Ranaut के बयान का कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत ने भी विरोध किया था। आपको बता दें कि सुप्रिया ने कहा था कि अगर मोदी सरकार को लगता है कि विदेशी ताकतें हमारे देश के अंदरूनी मामलों में दखल दे रहे हैं तो इसके बारे में क्या कदम उठाए जा रहे हैं। किसानों को BJP नेताओं ने बहुत अपशब्द बोले हैं। अब उनकी सांसद अन्नदाताओं को हत्यारे और बलात्कारी भी बोल रही है। इसका जवाब हम नहीं, बस कुछ दिनों में हरियाणा देगा। लेकिन राष्ट्रीय सुरक्षा पर सवाल खड़े किए गए हैं तो BJP और सरकार को जवाब तो देना ही पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं है तो ये सांसद कान पकड़कर माफी मांगे।
Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।